हे गाइस, स्वागत है आप सभी का ramias में। मैं हूं ऋचा। सो, स्वागत है आप सभी का हमारी आज की डेली न्यूज़ पर, dialy Current Affairs. तो अगर आज की डेट की बात करें तो आज डेट है नाइन्थ ऑफ दिसंबर। आज हम नाइन्थ ऑफ दिसंबर के current affairs को कवर करेंगे। इसमें आपके लगभग जो है जो भी टॉपिक्स, अ, इम्पॉर्टेंट हैं और परीक्षा के लिहाज से पूछे जा सकते हैं, उन सभी टॉपिक को कवर करने का प्रयास करेंगे। सो चलिए, आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है राष्ट्रीय बांस मिशन। जानते हैं, सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि एक्चुअल में ये न्यूज़ में क्यों है। अगर इस टॉपिक की आप बात करते हैं तो आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के point of view से जो है वो इम्पोर्टेंट है। आप बांस के क्षेत्र में महत्व समझ सकते हैं मेंस के लिए, और प्रीलिम्स के लिए अगर हम बात करें तो डायरेक्टली इस मिशन से जो है वो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। सो आइए जानते हैं सबसे पहले कि चर्चा में क्यों है। तो अभी कुछ टाइम पहले ही कृषि मंत्रालय ने जो है वो राष्ट्रीय बांस मिशन के तहत जो भी बांस के क्षेत्र से, अ, संबंधित अलग-अलग जो योजनाएं हो सकती हैं उनको सुव्यवस्थित करने के लिए एक सलाहकार समूह का गठन किया है। किसका गठन किया है? सलाहकार समूह का गठन किया है। आइए जानते हैं कि बांस, अ, जो राष्ट्रीय बांस मिशन है वो है क्या। तो सबसे पहली चीज़, ये एक प्रकार की सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और इसी के रूप में पुनर्गठित राष्ट्रीय बांस मिशन को जो है वो 2018 और 19 में शुरू किया गया था। ये जो मिशन है ये आज के टाइम पीरियड शुरू नहीं किया गया, इसे 2018 के टाइम पीरियड में शुरू किया गया था। बट आज के टाइम पीरियड में ये रेलेवेंट क्यों है, इसे हम आज के current affairs में क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि एक सलाहकार समूह का गठन किया गया है। मेनली इस मिशन के लक्ष्य की बात करें तो इस मिशन में रोपण सामग्री हो गया, वृक्षारोपण हो गया और उसके अलावा संग्रह के, अ, हेतु सुविधाओं का निर्माण, एकत्रीकरण करना, प्रसंस्करण करना, विपणन, सूक्ष्म और लघु मध्यम के उद्यम हो गया, कुशल श्रम और बॉन्ड निर्माण करने के लिए इस योजनाओं में इतनी सारी चीज़ों के क्रियान्वयन को लेकर उत-, जो भी, अ, बांस से प्रोडक्ट्स बनते हैं उनको उपभोक्ताओं के साथ, जो कंज्यूमर्स हैं उनके साथ जोड़ने के लिए बांस के क्षेत्र में सारी जो श्रृंखलाएं हैं, एक चेन है, उसका डेवलपमेंट किया जा रहा है ताकि इस मिशन को लोगों तक जो है वो पहुंचाया जा सके। ये तो इसका इंट्रोडक्शन हो गया। आइए इसके पर्पस को समझते हैं, उद्देश्य को समझते हैं कि आखिर ये क्यों इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो अगर हम बात करें तो जो हमारे कृषि आय है, उस कृषि आय के पूरक के लिए हम देखते हैं कि जो गैर वन सरकारी और जो निजी वन भूमि है, जो, अ, लोगों की अपनी खुद की ज़मीनें हैं और जो, अ, गैर जो सरकारी ज़मीनें हैं, उसमें हम देखते हैं कि कोशिश ये की जा रही है कि लोग, अ, लोगों को प्रेरित किया जा रहा है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बांस लगाइए, अब वो अगर जितने ज़्यादा जो है वो बांस लगेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उस जलवायु परिवर्तन के लचीलेपन में ये हेल्प करेगा। साथ ही ये इसका फर्स्ट पर्पस है। सेकंड पर्पस ये है कि किसानों को जो है वो बाजारों से जोड़ा जा सके, मार्केट से जोड़ा जा सके, ताकि अगर अब यहाँ पे पहला टारगेट ये रखा गया कि पेड़ लगाए जा सके। अब जब वो पेड़ लगाए जाएंगे, उगाए जाएंगे, तो एक मार्केट भी तो मिलना चाहिए। जब तक मार्केट नहीं मिलेगा तब तक वो बेचेंगे कैसे और उन्हें प्राइस कैसे मिल सकेगा बढ़िया। तो सेकंड मेन पर्पस रखा गया है कि मार्केट को जो है वो डेवलप किया जा सके, जोड़ा जा सके। तीसरा मेन पर्पस ये आ, किया गया है, अब मार्केट्स को डेवलप कर दिया जाएगा तो वहाँ तक जो है उन्हें पहुँचाया जाएगा। तो ये उद्यम और जो प्रमुख संस्थान वगैरह हैं जो इस सेक्टर में काम कर रहे हैं, उनके साथ जो बाजारों की आवश्यकताएं हैं उन्हीं आवश्यकताओं के हिसाब से पारंपरिक बांस के शिल्पकारों को कौशल को उन्नत करने का भी प्रयास किया जा रहा है, ताकि इस सेक्टर में भी बेहतरीन तरीके से जो है कार्य किया जा सके और लोगों तक जो है वो हेल्प किया जा सके। अब जो बेहतर शिल्पकार होंगे तो अच्छे अच्छे जो है वो हमें प्रोडक्ट्स मिल पाएंगे मार्केट से, लोग परचेस करेंगे। दूसरा चीज़, एक एम्प्लॉयमेंट भी तो इस सेक्टर में जनरेट होगा ना। आप इतने आज के टाइम पीरियड में इतनी ज़्यादा जो बेरोजगारी देखते हैं, उस बेरोजगारी को भी कहीं ना कहीं कम किया जा सकता है। नोडल मंत्रालय की अगर बात करें कि कौन इसमें वर्क कर रहा है, तो अगर मान लीजिए कि राष्ट्रीय बांस मिशन से क्वेश्चन आता है तो ये जरूर पूछा जाएगा कि ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आ रहा है। तो कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा। जब भी आप कोई योजना पढ़ते हैं तो उसका मंत्रालय आपको जरूर ध्यान में रखना है कि एक्चुअल में वो किससे जो है वो इम्पोर्टेंट रखता है। आइए इसके महत्व के बारे में जानते हैं। तो अगर हम इसके महत्व के बारे में जानते हैं तो बांस उद्योग जो है वो कहीं ना कहीं संसाधन उपयोग के रास्ते कई सारे मार्ग खोलने का काम करेगा और इसमें भी बहुत बढ़िया तरीके से हम जो है वो चेंजेस देख सकते हैं। इसमें जो बांस के जो पौधे हैं इनको एक बहुमुखी समूह के रूप से खोला गया है, जो लोगों को पारिस्थितिकी और उनके आजीविका संबंधित जो सुरक्षाएं होती हैं उनको मुहैया कराने में भी ये हेल्प करेगा। ये इस वजह से भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि अभी हमारे रिसेंट जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब है उन्होंने बेंगलुरु हवाई अड्डे में एक न्यू टर्मिनल का उद्घाटन किया है। बेंगलुरु में अगर प्लेस की बात करें तो प्लेस है कैंपागौड़ा। तो बेंगलुरु जो हवाई अड्डा है इसमें एक न्यू टर्मिनल का उद्घाटन किया गया है, जिसमें एक जो वास्तुशिल्प है और जो संरचनात्मक अलग-अलग प्रकार की जो सामग्रियां हैं उन सामग्रियों के रूप में जो बांस है इसकी बहुमुखी प्रतिभा को साबित करने की बात की गई है। और इसमें जो हरित संसाधन है उन हरित संसाधनों को, हरित संसाधनों की जो संपदा है उसको हरित इस्पात के रूप में भी परिभाषित करने का प्रयास किया गया है।
निर्माण के क्षेत्र में अगर हम बात करें तो निर्माण के क्षेत्र में इसके डिज़ाइन, इसके संरचनात्मक तत्वों के रूप में उपयोग करने के अलावा बांस में जो है अलग-अलग ये मल्टी डायमेंशनल हमें सेक्टर्स देखने को मिलते हैं, तो ये उसमें भी काम करेगा। जैसे बांस से अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनाए जाएंगे जो हमारी डेली लाइफ स्टाइल में हमें हेल्प करते हैं, कटलरी वगैरह बनाई जाएंगी, घरेलू सजावट का सामान बनाया जाएगा और संसन, जो सौंदर्य प्रसाधन वगैरह होते हैं इनमें भी जो है वो डेवलपमेंट्स किए जा रहे हैं ताकि बेहतरीन तरीके से कार्य किया जा सके। हमें इसके साथ ही ये भी जानना होगा कि एक्चुअल में प्रेजेंट टाइम में जो बांस उत्पादन की स्थिति है वो बांस उत्पादन की स्थिति कितनी है। तो अगर सबसे ज़्यादा क्षेत्र की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में जो 13.96 मिलियन हेक्टेयर में जो है वो बांस की खेती की जाती है। प्रेजेंट टाइम में भारत में, इंडिया में जो है वो 136 जो है वो अलग-अलग प्रजातियां बांसों की उगाई जाती हैं, जिसमें से हमारी अ, 125 जो है ये स्वदेशी प्रजातियां हैं, जिसमें से 11 जो है वो हमारी विदेशी प्रजातियां हैं। तो इनमें जो है अब बांस की खेती करने वाले, खेती करने के प्लेस में अगर हम देखते हैं तो चीन के बाद जो है इंडिया का नंबर जो है वो दूसरे स्थान पर आता है। ये भी एक इम्पॉर्टेंट जो है वो आपके लिए खबर है जो आप याद रख सकते हैं। तो ये कहीं ना कहीं जो है वो एक बेहतरीन तरीके का स्टेप लिया गया है। चलिए, हमारा आज का सेकंड टॉपिक है छियासठवां महान परिनिर्वाण दिवस। हमें इसमें समझना होगा कि एक्चुअल में महापरिनिर्वाण दिवस जो है वो क्या होता है, किस चीज़ के रिगार्डिंग है, ये सभी चीज़ें जो है वो हम आज के टॉपिक में देखेंगे। तो ऑब्वियसली ये चर्चा के कारण की अगर हम बात करें तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने नरे, प्राइम मिनिस्टर साहब नरेंद्र दामोदर दास मोदी, इन्होंने जो है वो महापरिनिर्वाण दिवस पर डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को श्रद्धांजलि अर्पित की है और देश के लिए जो है उनकी जो अनुकरणीय सेवाएं हैं उन अनुकरणीय सेवाओं को याद किया है। तो आइए समझना होगा हमें कि एक्चुअल में ये जो परिनिर्वाण दिवस है, जो महापरिनिर्वाण है, वो क्या होता है और परिनिर्वाण दिवस जो है वो मनाया गया है वो एक्चुअल में क्या है। अगर हम परिनिर्वाण की बात करते हैं, महापरिनिर्वाण की बात करते हैं, तो ये एक्चुअल में बौद्ध धर्म से जो है, ये बुद्धिज्म जो रिलीजन है उससे आपका जो है वो तात्पर्य रखता है। एक्चुअल में क्या है इसमें महापरिनिर्वाण जो है ये एक संस्कृत वर्ड है जिसका मीनिंग ये होता है कि मृत्यु के बाद जो है वो मुक्ति मिल जाना या फिर मोक्ष मिल जाना। तो जो भी बुद्धिज्म रिलीजन को फॉलो करता है उसमें ऐसा माना जाता है कि जब किसी के डेथ हो जाती है तो उसे जो है वो मोक्ष की प्राप्ति होती है।
बौद्ध ग्रंथ जो है वो महापरिनिर्वाण सुत्त जो है उसके अकॉर्डिंग ऐसा माना जाता है कि 80 इयर्स ऑफ, अ, 80 इयर्स की एज में जो भगवान बुद्ध थे, जो गौतम बुद्ध थे, उनके डेथ के बाद उन्हें जो है महानिर्वाण की प्राप्ति होती है। साथ ही हर साल जो है वो सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को, अ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा जो उन्होंने अपने लाइफ में सामाजिक योगदान दिए, उनकी जो उपलब्धियां रहीं, उन सभी को याद किया जाता है और बेसिकली ये डे जो है वो मनाया जाता है। अ, साथ ही साथ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है ये बौद्ध नेता भी थे और इसी के रूप में इनकी सामाजिक स्थिति के कारण जब, अ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि होती है, यानी पुण्यतिथि इनकी कब होती है, सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को होती है, तो उस सिक्स्थ ऑफ दिसंबर के डे को महापरिनिर्वाण के, अ, दिन के रूप में जो है वो हम मनाते हैं। आइए थोड़ा सा जानते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में, दो मिनट में जानने का प्रयास करते हैं। आ, इनका जो जन्म है वो 1891 में महू मध्य प्रांत में हुआ था। प्रेजेंट टाइम में मध्य प्रांत महू की अगर बात करते हैं तो ये एमपी में है। साथ ही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का जनक भी कहा जाता है और ये भारत के पहले कानून मंत्री भी थे। उसके अलावा हमारी जो, अ, कॉन्स्टिट्यूशन की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी, जो मसौदा समिति थी, उसके अध्यक्ष भी थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। वहीं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को एक समाज सुधारक के रूप में, विधिवेत्ता के रूप में, अर्थशास्त्री, लेखक, बहुभाषाविद, उन्हें काफ़ी सारी बहुभाषाविद का मतलब है कि काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट जो है वो लैंग्वेजेस आती थी। एक बहुत ही मुखर वक्ता थे, विद्वान थे और धर्मों के जो है वो विचारक थे। उसके अलावा जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, जो तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, उन उसमें भी जो है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पार्ट लिया था। उसके अलावा 1932 में अंबेडकर ने जो है वो महात्मा गांधी के साथ पूना पैक्ट पर भी हस्ताक्षर किए थे, जिसमें जो है उन्होंने जो दलित वर्ग हैं तो सांप्रदायिक पंचायत, अ, अ, में बेसिकली जो है दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की, अ, जो मांग थी उसके विचार को भी उन्होंने जो है वो छोड़ दिया था। पहले वो डिमांड कर रहे थे, फिर उन्होंने फाइनली जो है पूना पैक्ट में गांधी जी के साथ जो है वो उसमें पार्टिसिपेट किया। अब प्रांतीय विधानमंडलों की अगर हम बात करते हैं तो प्रांतीय विधानमंडलों में जो दलित वर्ग हैं उस दलित वर्गों की सीटों के जो नंबर्स हैं वो पहले 71 हुआ करते थे, तो 71 से बढ़ाकर जो है वो 147 कर दिए गए थे। साथ ही साथ जो केंद्रीय विधानमंडल, जो सेंट्रल लेजिस्लेचर है, उसमें दलित वर्गों की सुरक्षित सीटों की संख्या में जो है वो 18% ऑलरेडी जो है वो वृद्धि देखी गई थी। तो ये चीज़ें भी जो है वो इसमें कहीं ना कहीं हम देखते हैं। उसके अलावा हिल्टन यंग कमीशन भी हुआ था, उसके समक्ष जो है उन्होंने अपने विचार वगैरह रखे थे और उन्हीं विचारों में आज के टाइम पीरियड में जो आप आरबीआई का कॉन्सेप्ट देखते हो, वो आरबीआई का कॉन्सेप्ट बेसिकली जो है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ही जो है दिया था हिल्टन यंग कमीशन में। उसके अलावा 1951 में जो आ, आ, हिंदू कोड बिल था बेसिकली, उसमें उन्होंने कैबिनेट से जो है वो इस्तीफा दे दिया था। वहीं हम देखते हैं 1936 में जो है, 1936 में हम देखते हैं कि विधायक के रूप में बॉम्बे विधानसभा के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुना जाता है। 1942 में जो है उन्होंने एक कार्यकारी सदस्य के रूप में वायसराय की कार्यकारी परिषद के रूप में भी नियुक्त किया गया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। वहीं 1947 में हम देखते हैं कि डॉक्टर अंबेडकर ने जो है स्वतंत्र भारत के जो है ये पहले कानून मंत्री भी बने थे। और उसके अलावा इन्होंने फाइनली अपने लास्ट के टाइम पीरियड में जब हम देखते हैं कि इन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था, तो जब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सिक्स ऑफ दिसंबर 1956 को जब उनका डेथ हुआ, उनकी उनका निधन हुआ, तो उसी दिन को हम जो है वो महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि फाइनली क्या हुआ था कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो है वो बौद्ध धर्म को अपना लिया था। और अगर बौद्ध धर्म में किसी का भी निधन होता है तो ये माना जाता है कि उन्हें जो है वो महानिर्वाण प्राप्त हुआ है, उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई है, उन्हें मुक्ति मिल गई है। तो इस वजह से जो है इस डे को सिक्स ऑफ दिसंबर को हम महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाते हैं। इनके कार्यों की बात करें तो कुछ जो है वो पत्रिकाएं रही हैं, जैसे कि मूक नायक 1921 में प्रकाशित हुई, बहिष्कृत भारत 1927 में, समता 1929 में और जनता 1930 में। कुछ इम्पॉर्टेंट बुक्स हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, जैसे जाति प्रथा का विनाश, बुद्ध या फिर कार्ल मार्क्स, अछूत वे कौन थे और अछूत कैसे बन गए, बुद्ध और उनका धर्म, हिंदू महिलाओं का उदय और उनका पतन, ये कुछ जो हैं वो इनकी इम्पॉर्टेंट बुक्स रही हैं। उसके अलावा कुछ संगठन में भी जो है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने काम किया है, जैसे बहिष्कृत हितकारिणी सभा 1923 में, स्वतंत्र लेबर पार्टी 1936 में, अनुसूचित जाति फेडरेशन 1942 में। मृत्यु की बात करें तो सिक्स ऑफ दिसंबर 1956 को जो है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का निधन होता है। मुंबई में स्थित चैत्य भूमि जो है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की वहां पर जो है वो स्मारक बनाई गई है। प्रेजेंट टाइम में क्या आज भी हम देखते हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की हमें प्रासंगिकता देखने को मिलती है? जी हाँ, बिल्कुल देखने को मिलती है, क्योंकि भारत में जो जाति आधारित असमानताएं हैं वो कम नहीं हुई हैं। आज भी हमें जो है जाति आधारित असमानताएं देखने को मिलती हैं। जबकि अगर हम देखें तो आज के टाइम पीरियड में जो दलित हैं उनको आरक्षण दिया गया और आरक्षण के माध्यम से उन्होंने कहीं ना कहीं जो है वो एक राजनीतिक पहचान जो है वो तो हासिल कर ली है, लेकिन अपने जो है वो स्वयं के राजनीतिक दलों का गठन किया है। अगर हम बात करें सामाजिक आयाम में, जैसे स्वास्थ्य और शिक्षा हो गई, आर्थिक आयाम, इसमें हमें अभी भी जो है वो दलितों में अभाव देखने को मिलता है। तो ऐसी बहुत सारी जो है वो प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। तो आज भी कहीं ना कहीं इनका जो रेलेवेंस है वो बना हुआ है और इन्होंने सोसाइटी के लिए जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट कार्य किए। चलिए आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है। ये जो आपका टॉपिक है ये आपके थर्ड पेपर के हिसाब से जो है वो इम्पॉर्टेंट है, अगर आप इसे चाहें। काली मृदा और वैश्विक स्थिति, तो आपके जो पर्यावरण प्रदूषण और गिरावट वाले जो टॉपिक है उनके साथ आप इस चीज़ को जो है वो कवर कर सकते हैं। एग्रीकल्चर वाला जो आपका सेक्टर है उसमें आप इसे जो है वो कवर कर सकते हैं। चलिए अब हम जानते हैं कि एक्चुअल में ये चर्चा का कारण क्यों है। तो खाद्य और जो कृषि संगठन है उसने विश्व मृदा दिवस जो है हर साल फिफ्थ ऑफ दिसंबर को याद रखिएगा। अगर कोई ये भी पूछ ले कि हर साल विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है, तो हर साल विश्व मृदा दिवस जो है वो फाइव दिसंबर को मनाया जाता है। उसी फाइव दिसंबर के अवसर पर हम देखते हैं कि काली मृदा की जो वैश्विक स्थिति आज के टाइम पीरियड में हम देखने को मिल रही है उस पर जो है वो एफ ए ओ ने फर्स्ट रिपोर्ट अपनी जारी कर दी है, जिसमें जो है जलवायु संकट, जैव विविधता क्षति और भूमि उपयोग परिवर्तन के कारण जो है पहले से कहीं अधिक जोखिम में है, ये रिपोर्ट्स में बताया गया है। तो ये चर्चा का कारण है। अब हमें ये जानना होगा कि काली जो मिट्टी है, जो ब्लैक सॉइल है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो काली मिट्टी को जो है वो वायुमंडल से कार्बन हटाने और जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनको संचित करने की इसमें क्षमता होती है। साथ ही जलवायु परिवर्तन को कम करने के लिए एक इम्पोर्टेंट सोर्स के रूप में भी जो है इसको प्रस्तावित किया जा सकता है। वहीं मिट्टी में जो है वो अलग-अलग कहीं ना कहीं जो है वो उर्वरता पाई जाती है, जिसके, जिसके लिए हम देखते हैं कि खाद्य टोकरी के जैसे इसे माना जाता है और वैश्विक खाद्य आपूर्ति के लिए बहुत ही ब्लैक सॉइल जो है वो एक इम्पॉर्टेंट सॉइल मानी जाती है। आज के टाइम पीरियड में अगर हम इसकी बात करते हैं तो जो ब्लैक सॉइल है इसका एसओ सी स्टॉक जो है वो बहुत ही तेज़ी से कम हो रहा है। अगर हम एसओसी स्टॉक की बात करते हैं तो 20 टू 50 परसेंट की हमें कमी देखने को मिल रही है, जिसमें ज़्यादातर हम देखते हैं कि कार्बन को जो है कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में वातावरण में उत्सर्जित किया जा रहा है और जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। जो ग्लोबल वार्मिंग जो हमें बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जो इसका फैक्टर दिखता है, उसका कहीं ना कहीं कारण जो है वो यही है।
आखिर जो ब्लैक सॉइल है उसका क्षरण क्यों हो रहा है, क्या रीजंस हैं ऐसे? तो उसके क्षरण की अगर हम बात करते हैं तो भूमि उपयोग जो परिवर्तन है उसमें हमें देखने को मिलता है जो अस्थिर प्रबंधन जो पद्धतियां हैं और कृषि रसायनों का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग जो है वो किया जा रहा है, जिसके कारण इसका क्षरण जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। उसके अलावा ज़्यादातर जो काली मिट्टियां हैं उसमें गंभीर क्षरण की जो प्रक्रिया है उसके साथ साथ पोषक तत्वों के असंतुलन, अम्लीकरण, जैव विविधता संबंधित क्षति का जो है वो सामना कर रही हैं, इसके ये भी कारण हैं। दूसरा, खाद्य और उर्वरक संकट हमें किस तरीके से देखने को मिल रहे हैं, तो छोटे किसान के रूप में जैसे हम बात करते हैं, अफ्रीका हो गया, लैटिन अमेरिका, एशिया के कमजोर देशों से जो है वो जैविक और अकार्बनिक उर्वरकों तक की हमें जो पहुंच है उसकी कमी देखने को मिल रही है। और प्रेजेंट टाइम में जो उर्वरक की कीमतें हैं उसमें भी हमें 300% की वृद्धि जो है वो देखने को मिल रही है। आज के टाइम पीरियड में बात करें तो जो ब्लैक सॉइल है उसमें कहीं ना कहीं जो है वो हमें कमी देखने को मिल रही है। तो आज के टाइम पीरियड में उपलब्धता जो है वो कम है और बढ़ती उर्वरक कीमतें जो हैं वो खाद्य की कीमतों और खाद्य असुरक्षा को बढ़ाने का भी काम कर रही है। तो इस तरीके की काफ़ी सारी जो है वो प्रॉब्लम्स है। इस चीज़ को टैकल करने के लिए कुछ जो है मृदा स्वास्थ्य में सुधार करने के लिए इंडिया में कुछ पहल स्टार्ट की गई हैं, जैसे मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना, जैविक कृषि, परंपरागत कृषि विकास योजना, उर्वरक आत्मनिर्भरता, डिजिटल कृषि, कार्बन खेती, पोषण तत्व आधारित सब्सिडी, एनबीएस योजना। ये सारी जो हैं ये कुछ योजनाएं हैं जिसमें हम देखते हैं कि चेंजेस जो हैं वो किए गए हैं। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक पर बात करते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक जो है ये आपके आईआर से है। भारत मध्य एशिया के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की जो है वो बैठक हुई है। तो इसमें हम देखते हैं कि क्या हमें चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि आखिर चर्चा का कारण क्यों। तो सिक्स ऑफ दिसंबर 2022 को हुआ क्या कि भारत के जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार थे उन्होंने फर्स्ट टाइम जो है पहली बार मध्य एशियाई देश, मध्य एशियाई देशों में कौन-कौन से देश आते हैं? आपका कजाकिस्तान आता है, किर्गिस्तान आता है, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान। इनके सामने एक जो है वो विशेष बैठक की मेजबानी की है। इससे पहले जनवरी 2022 में जो भारत के प्रधानमंत्री थे उन्होंने वर्चुअल रूप में फर्स्ट टाइम भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन में अपनी मेजबानी की थी। तो आइए जानते हैं कि एक्चुअल में इसमें क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो रही हैं। जो आ, आ, कहीं ना कहीं नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो है इसमें इसके क्या इम्पोर्टेंस कुछ पॉइंट्स रहे हैं। तो इसमें जो है जो इसकी ती, थर्टीवीं वर्षगांठ मनाई गई तो उसमें ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ जब जो है आपके अगर हम बात करें कजाकिस्तान हो गया, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो है वो किसी उच्च स्तरीय सुरक्षा बैठक के लिए दिल्ली में प्रेजेंट हुए थे। ये जो है ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ था। साथ ही ये बैठक जो है ये भारत और मध्य एशियाई देशों के बीच जो राजनयिक संबंध है उन राजनयिक संबंधों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए तीसवीं वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित की गई थी। फिर उसके बाद जो है अगर हम बात करते हैं तो अफगानिस्तान वार्ता का केंद्र, इस बैठक में मुख्य रूप से अफगानिस्तान की सुरक्षा की स्थिति और तालिबान का जो शासन चल रहा है उसके तहत देश में उत्पन्न होने वाले जो आतंकवाद के खतरे हैं उन पर डिबेट किया गया, उन पर चर्चा की गई कि इस जो आतंकवाद का जो खतरा है उसको किस प्रकार से रोका जा सकता है, किस प्रकार से इसके जो है वो सॉल्यूशंस किए जा सकते हैं। ये इसमें जो है ये फर्स्ट डिस्कशन किया गया। सेकंड डिस्कशन जो है वो चाबहार पोर्ट पर किया गया। चाबहार पोर्ट पर क्या किया गया, इस बैठक में शामिल जो एनएसए के मध्य एशिया के माध्यम से ईरान को जो है वो रूस से जोड़ने वाला जो अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन जो गलियारा है उसका स्ट्रक्चर किस तरीके से होगा और ढांचे के भीतर जो चाबहार बंदरगाह है उसको शामिल करने के जो है वो भारत के प्रस्ताव का समर्थन किया गया है। कुछ और भी बातों पर डिस्कशंस किए गए थे, जैसे और बातों पर डिस्कशन कैसे कि जो न्यू टेक्नोलॉजी जो है वो उभर रही है उनके दुरुपयोग को लेकर बात की गई, हथियारों और जो नशीली दवाओं की जो तस्करी की जाती है, दुष्प्रचार फैलाने के लिए साइबर स्पेस का बहुत ही ज़्यादा दुरुपयोग किया जाता है, मानव रहित हवाई प्रणालियों के खिलाफ सामूहिक और समन्वित कार्यवाही की आवश्यकताओं को लेकर क्या विचार विमर्श किए जाने चाहिए, ये सारे जो हैं ये डिस्कशंस रहे हैं जिसमें सारी चीज़ों को लेकर डिस्कस किया गया। कुछ ये मेन दो इश्यूज रहे हैं, उसके अलावा कुछ जॉइंट प्रॉब्लम्स रही हैं, उन जॉइंट प्रॉब्लम्स पर भी जो है बात करने का प्रयास किया गया था। उसके अलावा प्रक्रिया को जो है वो औपचारिक और संस्थागत रूप देना, तो जब बैठक हो रही थी उसी बैठक के दौरान जो है नेताओं ने शिखर सम्मेलन की प्रक्रिया को द्विवार्षिक रूप से आयोजित करने के निर्णय को लेकर इसे संस्थागत बनाने की सहमति पर ध्यान दिया कि इसे जो है वो संस्थागत बनाया जाना चाहिए ताकि इसमें हम जो है मिल सके, मीटिंग कर सके और बेहतरीन ढंग से जो है वो कार्य कर सके। तो इसमें हम देखते हैं नई दिल्ली में जो है मध्य नई नई दिल्ली में जो है भारत मध्य एशिया सचिवालय जो है इसको स्थापित करने की बात कही गई और इसमें कोशिश की गई कि बेहतरीन तरीके से जो है वो कार्य किया जा सके।
अब अगर हम मध्य एशिया के साथ भारत के संबंधों की बात करें कि मध्य एशिया के साथ जो भारत के संबंध हैं वो किस प्रकार के हैं, तो पहले जो है वो संबंधों को समझ लेते हैं, फिर समझेंगे कि मजबूत बनाने में क्या-क्या चुनौतियां हैं। क्योंकि पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि एक्चुअल में भारत और मध्य एशिया के बीच के संबंध कैसे हैं। तो अगर हम हिस्टोरिकल संबंधों की बात करें तो मध्य एशिया जो है वो कहीं ना कहीं इसमें हम देखते हैं कि मध्य एशिया में भी इंडिया का जो है वो सभ्यता के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो प्रभाव देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि जो फरगना घाटी है वो आपके great silk road, great silk road में जो है वो भारत का एक क्रॉसिंग पॉइंट था। वहीं जो हमारा बौद्ध धर्म रहा है तो बौद्ध धर्म के स्तूप और जो मठ हैं उसके रूप में कई मध्य एशियाई शहरों में भी जो बौद्ध धर्मों के स्तूप हैं और मठ हैं उनका प्रचार प्रसार हुआ है। उसके अलावा अमीर खुसरो हो गया, देहलवी हो गया, अलबरूनी हो गया, ये सभी जो बहुत बड़े-बड़े विद्वान थे ये मध्य एशिया से ही आए थे और मध्य एशिया से आकर इंडिया में बसे और इन्होंने अपना जो है वो बहुत नाम कमाया। राजनीतिक संबंधों की बात करें, राजनयिक संबंधों की बात करें तो जो भारत है मध्य एशियाई देशों के साथ एशिया का जो है वो दिल माना जाता है। साथ ही साथ शंघाई सहयोग जो संगठन है उसका सदस्य भी है इंडिया। मध्य एशियाई देश हो गया पाकिस्तान द्वारा समर्थित आतंकवाद की अलग-अलग जो आतंकी समूह रहे हैं उनके संबंधों के बारे में भी जागरूक बनाने का जो है वो कार्य करता है। आतंकवाद से मुकाबला करने में जो है आतंकवाद से मुकाबला करना है, इसमें भारत और मध्य एशियाई जो देश हैं दोनों की थिंकिंग जो है वो सेम है, दोनों जो है वो आतंकवाद का मुकाबला करना चाहते हैं और उसको जो है वो ख़त्म करना चाहते हैं। तो इस तरीके से हम देखते हैं। साथ ही चाबहार बंदरगाह के पक्ष पर अगर हम बात करें तो इसमें भी जो है वो दोनों की जो राय है वो कहीं ना कहीं एक जैसी ही है। तो हमें जो है वो बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ देखने को मिलती हैं। दोनों देश जो है वो कहीं ना कहीं एक सी राय रखते हैं और इसमें जो है वो मजबूती रखना चाहते हैं। तो मजबूती बनाने में क्या-क्या चुनौतियां हैं उन चुनौतियों को देखते हैं। तो पहली चुनौतियां ये हैं कि पाकिस्तान की शत्रुता और अफगानिस्तान से जो है वो व्याप्त अस्थिरता हमें देखने को मिलती है। उसके कारण हमें क्या देखने को मिलता है कि जो मध्य एशियाई देश हैं उन मध्य एशियाई देशों के साथ भारत के जो भौतिक संपर्क हैं, भौतिक संपर्क कनेक्टिविटी को बाधित करने का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है ये कारक बन जाता है। राजनीतिक रूप से अगर हम बात करें तो राजनीतिक रूप से जो मध्य एशियाई देश हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं और आतंकवाद तथा जो इस्लामी कट्टरवाद है जैसे खतरों से जो है वो कहीं ना कहीं दोनों ग्रस्त देखने को मिलते हैं और इसी क्षेत्र को एक परिवर्तनशील और अस्थिर बाजार बनाने का काम किया जा रहा है। वहीं बेल्ट एंड रोड पहल के माध्यम से हम देखते हैं कि चीन की जो भागीदारी है, चीन की भागीदारी ने इस क्षेत्र में भारत के प्रभाव को काफ़ी कम करने का काम किया है।
अफीम का उत्पादन जो है वो बढ़ रहा है, जिसके कारण जो छिद्रपूर्ण सीमाएं हैं और जो बेलगाम भ्रष्टाचार है, इसमें हम देखते हैं कि काफ़ी बार जो है जो नशीली दवाएं और जो पैसा वगैरह है इसकी तस्करी वगैरह की जाती है। तो इन सारे सेक्टर्स में हम देखते हैं कि बहुत बार जो है इन दोनों के बीच एक अच्छे रिलेशंस एस्टैब्लिश करने में आ, हमें कहीं ना कहीं जो है वो प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है, लेकिन इसमें कोशिश किया जा रहा है कि बेहतरीन तरीके से जो है वो कार्य किए जा सके। नेक्स्ट आता है आपका मैंडस चक्रवात। तो मैंडस चक्रवात आपका जो है ये ज्योग्राफी का टॉपिक है और इसे आप अगर अपने जीएस के पेपर के बेसिस पे देखना चाहें तो जीएस पेपर वन में आप इसको इंक्लूड कर सकते हैं। मैंडस चक्रवात को जो आपके चक्रवात वाला टॉपिक है उस चक्रवात वाले टॉपिक में आप मैंडस चक्रवात को भी कंप्लीट कर सकते हैं, अपने नोट्स में जो है वो ऐड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि क्या है। तो अभी हाल ही में ये बताया गया है कि जो मैंडस चक्रवात है वो तमिलनाडु और पुडुचेरी के तटों पर एट्थ ऑफ दिसंबर 2022 को जो है वो प्रभावित कर सकता है, ऐसा जो है वो कहा जा रहा है। मैंडस चक्रवात एक्चुअल में है क्या? तो मैंडस चक्रवात की अगर हम बात करें तो मैंडस जो है ये एक धीमी गति से चलने वाला जो है वो चक्रवात होता है, जिसमें अक्सर बहुत अधिक जो नमी होती है वो नमी को अवशोषित करने का काम करता है और भारी मात्रा में जो है वो रेनफॉल के चांसेस होते हैं। साथ ही ये जो है ये वायु की गति से जो है वो शक्ति प्राप्त करने का भी काम करता है। तो ये चक्रवात जो है वो इस तरीके से कहीं ना कहीं काम करता है। आइए जानते हैं कि इसका जो है नामकरण कहाँ से हुआ है। तो इसके नामकरण की बात करें तो संयुक्त अरब अमीरात जो है वो संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा इसका जो है वो नामकरण किया गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग जो है उसने ये भविष्यवाणी की है कि तूफान प्रणाली जो है वो पश्चिम और उत्तर पश्चिम दिशा की ओर आगे बढ़ती है और सिक्स ऑफ दिसंबर को शाम के एक जो शाम है उसको गर्त में बदल सकती है, ऐसी जो है वो इसमें भविष्यवाणी की गई है। साथ ही इसके बाद ये जो है ये बंगाल की खाड़ी से दक्षिण पश्चिम में चक्रवात के रूप में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो सकता है और एट्थ ऑफ दिसंबर की सुबह तक तमिलनाडु और पुडुचेरी के तटों तक पहुंच सकता है, ये बात जो है वो कही जा रही है। थोड़ा सा जानते हैं चक्रवात के बारे में कि एक्चुअल में चक्रवात जो है ये क्या होता है। तो चक्रवात जो है ये एक कम दबाव वाला जो है वो क्षेत्र होता है जिसके आसपास तेजी से और इसके केंद्र की ओर जो है वो वायु परिसंचरण होता है। उत्तरी गोलार्ध में अगर हम बात करते हैं तो हवा की जो दिशा है वो वामावर्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणावर्त होती हुई दिखाई देती है। जनरली हमें देखने को मिलता है कि ये जो चक्रवात है ये विनाशकारी तूफान और खराब मौसम के साथ ही उत्पन्न होते हैं। एक साइक्लोन जो है वो वर्ड है, साइक्लोन वर्ड जो है ये ग्रीक वर्ड साइक्लोस से लिया गया है, जिसका जो है वो मीनिंग होता है सांप की कुंडलियाँ, यानी कॉइल्स ऑफ अ स्नेक। ये शब्द जो है वो हेनरी पेंडिंगटन के द्वारा दिया गया था, क्योंकि बंगाल की जो खाड़ी है और अरब सागर में उठने वाले जो उष्णकटिबंधीय तूफान हैं वो समुद्र के कुंडलित नागों की तरह जो कॉइल्स ऑफ स्नेक होता है उसी की तरह जो है वो दिखाई देता है। इस वजह से इसमें ये बात कही जाती है। अगर चक्रवात की बात करें तो चक्रवात जो है वो दो प्रकार के होते हैं। पहला जो है वो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होता है और इसमें अगर और दूसरा तीसरा जो सॉरी सेकंड जो है वो अतिरिक्त उष्णकटिबंधीय जो है वो चक्रवात होता है। ये दो तरीके के जो है वो चक्रवात जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। तो अगर हम इसमें बात करते हैं तो आ, मौसम विश्व मौसम विज्ञान संगठन जो है वो उष्णकटिबंधीय जो आपका चक्रवात है शब्द का उपयोग मौसम प्रणालियों को कवर करने के लिए किया जाता है मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा, और जिसमें जो पवन वगैरह होती हैं वो गैल फोर्स यानी कि न्यूनतम 63 किलोमीटर प्रति घंटे से भी अधिक दिखाई देती हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो होते हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवात मकर और कर्क रेखा के बीच का जो सेक्टर होता है, जो क्षेत्र होता है, उसमें जनरली ये उत्पन्न होते हैं। ये उष्णकटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय जल को विकसित से होने वाली जो वृहत मौसम प्रणाली है उसके बेसिस पे हमें सतही जो हवा का परिसंचरण होता है उसमें ये व्यवस्थित देखने को मिलते हैं। वहीं जो अतिरिक्त उष्ण कटिबंधीय इसे इन्हें जो है वो शीतोष्ण चक्रवात या फिर मध्य अक्षांश चक्रवात या फिर वाताग्री चक्रवात या लहर चक्रवात के नाम से भी जाना जाता है। तो इनको अलग-अलग नेम से जाना जाता है। ये जनरली जो है ये उच्च अक्षांश वाले जो सेक्टर्स होते हैं उनमें उत्पन्न होते हैं। साथ ही ये ध्रुवीय क्षेत्रों की उत्पत्ति के कारण जनरली हमें जो है इनमें देखने को मिलते हैं। इनके जो नामकरण है वो भी अलग-अलग बेसिस पे किए गए हैं। जैसे विश्व भर में हम जो है महासागर बेसिन में बनने वाले जो चक्रवात है उनको उपोष्ण उष्ण कटिबंधीय चक्रवात चेतावनी केंद्र और क्षेत्रीय विशेष मौसम विज्ञान केंद्र के द्वारा जनरली इनको जो है वो नामित किया जाता है। अलग-अलग सेक्टर्स में अगर हम देखें तो और भी इनके अलग-अलग नाम देखने को मिलते हैं। भारत मौसम विज्ञान विभाग और पांच जनरली जो है वो टिपिकल साइक्लोन वार्मिंग सेंटर्स सहित जो है वो दुनिया में छह क्षेत्रीय कहीं ना कहीं विशेष मौसम विज्ञान जो है वो केंद्र भी बनाए गए हैं। और मौसम विज्ञान केंद्र का विस्तार करते हुए 2018 में हम देखते हैं कि पांच और देश जैसे ईरान, कतर, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और यमन को भी इसमें जो है वो शामिल कर लिया गया था, ताकि बढ़िया तरीके से इस सेक्टर्स में जो है वो काम किया जा सके और सारी चीज़ें जो हैं वो बेहतरीन ढंग से हो पाएँ। नेक्स्ट जो हमारा इशू है वो है भारत विकास रिपोर्ट, जो कि विश्व बैंक के द्वारा दी गई है। भारत विकास रिपोर्ट की बात करें तो इस टॉपिक को आप कहाँ पर कवर कर सकते हैं? इस टॉपिक को आप इंडियन इकोनॉमी में कवर कर सकते हैं। इंडियन इकोनॉमी की बात करें, आपके पेपर थर्ड में आती है Indian economy. Syllabus I hope बहुत अच्छे से याद होगा। एकदम सिलेबस को जो है वो मगअप कर लेना, क्योंकि जब तक सिलेबस आपको मगअप नहीं होगा तो सारी चीज़ें जो है वो बेहतरीन ढंग से पॉसिबल नहीं है। तो कोशिश करिए कि सारी चीज़ों को आप अच्छे तरीके से जो है वो एकदम सिलेबस तो एटलीस्ट रट जाए, पता होना चाहिए, क्योंकि जब आप कोई भी टॉपिक देखें तो आप रिलेट कर पाएँ तुरंत कि ये टॉपिक जो है या आपके यहाँ पर लिंक करेगा और फिर आप उसे बेहतरीन तरीके से कर पाएँ। तो विश्व बैंक ने जो है वो नेविगेटिंग द स्टॉर्म शीर्षक से प्रकाशित भारत में जो है विकास रिपोर्ट में ये एक अनुमान लगाया गया है कि 2022 और 2023 में जो भारत की अर्थव्यवस्था है उसमें 6.9 तक जो है वो वृद्धि देखने को मिल सकती है। वहीं बात करें अक्टूबर 2022 में जो विश्व बैंक है, विश्व बैंक ने भारत के सकल घरेलू उत्पाद के विकास के अनुमान में 7.5 से घटाकर 6.5 जो है वो कर दिया गया था। इसमें क्या इसकी कुछ विशेषताएं रहेंगी, तो अगर हम बात करें तो चुनौतीपूर्ण बाह्य परिस्थितियों में भी हम देखें तो आर्थिक गतिविधियों में भारत का लचीलापन हमें देखने को मिलेगा, चुनौतियां हमें देखने को मिल रही हैं, बट फिर भी हमें ये देखने को मिलेगा कि जो इंडियन इकॉनमी है वो उल्लेखनीय रूप से लचीली रही है और इसमें जो है बेहतरीन तरीके से कार्य करने की भी कोशिश की जा रही है। साथ ही अधिक निजी खपत और निवेश की बात की जा रही है, पूंजीगत व्यय को बढ़ाने और सरकार के जो लक्ष्य हैं तो सरकार के लक्ष्य ने भी 2022 और 2023 में पहली बार जो है वो छमाही में घरेलू मांग को जो है वो समर्थन दिया है और भारत का एक बड़ा जो घरेलू बाजार है और जो अपेक्षाकृत कम राष्ट्रीय प्रवाह है उसके संपर्क में भी कार्य करने का काम किया गया। थर्ड अक्टूबर से दिसंबर तिमाही तक हम देखते हैं कि 22 से 2023 तक की शुरुआत में हम देखते हैं कि जो घरेलू मांग है उस घरेलू मांग में लगातार जो है वो वृद्धि देखने को मिल रही है। वहीं वैश्विक अव्यवस्था के लिए एक सुनियोजित और विवेकपूर्ण नीति के तहत हम देखते हैं प्रतिक्रिया भारत को वैश्विक और घरेलू चुनौतियों से निपटने में मदद कर रही है। वहीं इसमें क्या-क्या चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों की अगर हम बात करें तो वैश्विक मौद्रिक नीति जो है चक्र में लचीलापन, वैश्विक वृद्धि में सुस्ती, जिंसों की ऊंची कीमतें और बढ़ती ऋण की जो लागतें हैं उसमें हमें जो है वो असर देखने को मिल रहा है। और 2023 2024 तक जो घरेलू मांग है, विशेष रूप से जो निजी खपत है आ, उस पर हमें आ, जो है वो आ, कहीं ना कहीं चुनौतियां देखने को मिलेंगी।
जबकि वैश्विक स्तर पर अगर हम बात करें तो वैश्विक स्तर पर जो वृद्धि हो रही है उस वैश्विक स्तर में आ, कमी से भारत के जो निर्यात है उसकी मांग में वृद्धि बाधित होगी। इन्हीं कारकों से हम देखते हैं कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था वित्त वर्ष 2022 तक हमें देखने को मिलता है कि इसके तुलना में जो 2023 यानी जो 2022 में जो इकॉनमी के सेक्टर्स में डेवलपमेंट हुए हैं, जो वृद्धि हुई है, उसकी तुलना में वित्त वर्ष 2023 जो है उसमें ऐसा कहा जा रहा है कि जो है वो कम वृद्धि होगी। तो ये चीज़ें जो है वो कही जा रही हैं। वर्ल्ड बैंक इसमें क्या चीज़ें कह रहा है, क्या है वर्ल्ड बैंक के बारे में अगर हम बात करें तो वर्ल्ड बैंक के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि वर्ल्ड बैंक एक्चुअल में क्या है। तो अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक जो है उसने जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना जो है एक साथ यानी 1944 में अमेरिका के न्यू हैम्पशायर में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के दौरान की गई थी। विश्व बैंक समूह जो है वो विकासशील देशों में गरीबी को कम करने और साझा समृद्धि का निर्माण करने वाले जो स्थायी समाधानों के लिए ये काम कर रहे पांच संस्थानों में से एक जो है ये अनूठी और वैश्विक साझेदारी के रूप में काम कर रहा है। प्रेजेंट टाइम में इसके सदस्यों की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में टोटल इसके 189 देश जो हैं वो इसके सदस्य हैं। इंडिया भी जो है वो इसका सदस्य है। इसके रिपोर्ट्स की बात करें, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, मानव पूंजी सूचकांक हो गया और विश्व विकास रिपोर्ट, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हुई हैं। ये एक्चुअल में अगेन थोड़ा सा ये इमेज अगेन लग गई थी तो कोई बात नहीं, चलिए। तो यहाँ तक जो है ये हमारे कुछ टॉपिक्स थे जो हमने डिस्कस किए। आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। किसी भी तरीके का कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में जो है वो पूछ सकते हैं, किसी भी तरीके का कोई भी डाउट है। मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye सभी को।